नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार आपके साथ नहुआ पोल मिश्डा विश्व के महांतम बल्लेवादों में से एक और गॉड आफ क्रिकेट के नाम से मशूर सचिन तंदुलकर सिर्फ भारफ में ही नहीं बलकि क्रिकेट देखने वारे दुनिया भर के फैंस के दिलों पर राज करते हैं सचिन ने अपनी कड़ी महनत और लगं से क्रिकेट के दुनिया में वो नाम कमाया जिसका सपना हर क्रिकेटर देखता है लेकिन पूरा नहीं कर पाता खास तोर से इंडिया में कई युवा बैट्समेन सचिन तंदुलकर की तरह ही बनना चाहते हैं वो सचिन की बैटिंग स्टाइल की कॉपी करने की कोशिश करते हैं, उनकी तरह खेलने की कोशिश करते हैं, उनकी तरह ड्राइब लगाने की कोशिश करते हैं, कट लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर कोई सचिन नहीं बन पाता हाँ कुछ खिलाडी ऐसे जरूर हैं जिनमें सचिन के अक्स को खोजा गया जैसे विरेंदर सहवाग को ही ले लीजे विरेंदर सहवाग को लोग छोटा सचिन बोलने लगे थे क्योंकि वो सचिन की ही तरह बैटिंग करने की कोशिश करते थे और लगबख उन्ही की स्टाइल में बैटिंग करते भी थे इन सब के बीच बड़ा सवाल ये है कि सचिन खुद किस खिलाडी में अपना अक्स देखते हैं वो किस बैट्समेन में खुद की जलक देखते हैं तो दोस्तो इस सवाल का जवाब सचिन ने खुद दिया है अपने इस फीडियो में हम आपको बताएंगे कि सचिन खुद किस खिलाडी में अपनी जलक देखते हैं कौन हो सकता है वो खिलाडी जिसे खुद सचिन अपनी तरह मानते हैं नीचे दिये कॉमेंट बॉक्स में आप कॉमेंट करके ये बता सकते हैं कि आपका गैस क्या है आप किसे सचिन की तरह मानते हैं आप किस खिलाडी में सचिन की छलक देखते हैं क्या वो इंडियन खिलाडी है क्या वो आस्ट्रेलियन खिलाडी है क्या वो न्यूजिलेंड का खिलाडी है? किस खिलाडी में आप सचिन का अक्स देखते हैं? और आपको क्या लगता है? सचिन किस खिलाडी में खुद का अक्स देखते हैं? सचिन ने क्या बोला होगा? चलिए अब आपको बताते हैं कि सचिन ने आखरकार बयान दिया क्या है दरसल सचिन इन दिनों ऑस्टेलिया में हैं जहां पर वो बुशफाय क्रिकेट बैस चैरिटी मैच का हिस्सा बनने वाले हैं अस्टेलिया के जंगलों में लगी भीशड आख से प्रभावित लोगों की मदद के लिए चैरिटी मैच खेला जा रहा है ये मैच T10 यानी 10-10 ओवरों का होगा इस अतिहासिक मैच में जस्टिन लेंगर, मैथ्यू हेडन, ब्रेट ली, एंड्रियो साइमंट्स, खुद सचिन तंदुलकर, रिकी पॉंटिंग, शेन वाटसन जैसे धाकर खिलारी भाग लेने वाले हैं इस मैच में सचिन रिकी पॉंटिंग की टीम के कोच की भूमिका में दिखेंगे यहां मैच से पहले पत्रकारों से बातचीत करते हुए सचिन ने बताया कि वो किस क्रिकेटर में अपनी जलक देखते हैं तो दोस्तों सचिन ने बताया है कि वो आस्टेलियाई खिलाडी मारनस्त लवुशेन में अपनी जलक देखते हैं जिहां सचिन ने एक आस्टेलियाई खिलाडी का नाम लिया है जिसने काफी लोगों को हैराम भी कर दिया सचिन ने लावुशेन की तारीफ करते हुए कहा लावुशेन का फुट वर्क काथी शांदार है तो मुझे रखता है कि उसमें कहीं ना कहीं मेरी जलक है उसके बारे में कुछ तो खास बात है ICC ने सचिन के इस बयान को ट्वेटर पर शेयर करते हुए लिखा है लाबुशेन के लिए ये बहुत बड़ी बात है वाकई में दोस्तों ये लाबुशेन के लिए बहुत ही बड़ी बात है कि विश्व के इतने महान बल्लेबाद ने खुद ये कहा है कि वो लाबुशेन में अपनी जलक देखते हैं सचिन तंदूलकर के मूझ से ये बात उनके लिए निकलना बहुत बड़ी बात है देखना होगा कि लाबुशेन क्या सचिन की तरह रिकॉर्ड बना पाते हैं सचिन जिस लाबुशेन में अपनी छलक देखते हैं क्या वो लाबुशेन सचिन के तरह आगे खेल पाते हैं। क्योंकि शुरुवात तो उन्होंने बहुत शांदार की है। शुरुवात की उनकी इनिक्स देख लीजे आप, बहला उनका जो दौरा रहा है बहुत शांदार उन्होंने उस दौरे में प्रदर्शन किया। टेस्ट मैचस में एक के बाद एक सेंचुरी भी लगाई, डवल सेंचुरी भी लगा दी। और अभी गिंती के मैचस खेले हैं। साथ से जादा क्योंकी आउसत है। तो लाबुशेन में सचिन को अपनी जलग दिखती है, यह सचिन ने खुद कहा है। हमें यह उम्मीद थी कि सचिन किसी भारती खिलाडी का नाम लेंगे, हो सकता है सचिन बिराट कोली, रोहिष शर्मा, या फिर किसी बश्रेय साइयर, केल राहूल, ऐसे किसी बैट्समन का नाम लेंगे, जो हिंदुस्तान में इस वक्त नाम कमा रहा है, एक के बाद एक शतक लगा रहा है, अच्छी बैटिंग कर रहा है, लेकिन सचिन ने एक औस्रिलिया एक खिलाडी का नाम लेकर सब को चौका दिया है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, क्या सचिन को किसी भारती खिल्केटर का नाम लेना चाहिए था, या पिर ठीक है, आप भी मानते हैं कि सबुशेन सचिन की तरह खेलते हैं, उनका फुटबर्ग भी सचिन की तरह है, इसलिए सचिन ने बिल्कुल ठीक कहा है, उन्हें बिल्कुल सही लगता है कि मानते हैं सबुशेन में सचिन को खुद की झलक दिखती है, आपका इस बारे में जो भी सोचना है, हमें कॉमेंट क कि अपनी राइब जरूर दीजेगा